नमश्कार स्वागता आपका अपने चैनल एकनोहलपर में तो आज हम आपके सामने लेके आया है एकनो की सॉल्ड असाइन्मेंट जो कि MSC Environmental Science के कोर्स किया है MAV 017 की जिन भी बच्चों का एड्मिशन जैनुरी 23 और जुलाई 2024 का सेशन है थर्ड समिस्टर उन बच्चों को यही असाइन्मेंट सब्मिट करनी है देख सकते हैं clearly mentioned है MAV 017 Environmental Legislations CODAS का MAV 017 और clearly mentioned है January 23 and July 24 तो जिन भी बच्चों ने थर्ड समिस्टर में January 23 में एड्मिशन लिया है और जुलाई 2024 में लेंगे जुलाई 2024 तक वो बच्चे यही सब्मिट करेंगे असाइन्मेंट तो latest मतलब यही सब्मिट हो रही है आप जिन भी बच्चों ने थर्ड समिस्टर के असाइन्मेंट करनी है चाहे वो back semester के हो है या कहीं के भी हो उनको यही असाइन्मेंट करनी है तो असाइन्मेंट हमारे क्वेश्ट के आंसर बहुत ही सही एंड एकुरेसी इसकी 90% से प्लस किया है अगर आप देखोगे तुदा पॉइंट आंसर लिखे हुए है है एक्सपेंद सिग्निफिकेंस ओफ नेशनल एर क्वालिटी मॉनिटरिंग प्रोग्राम सिग्निफिकेंस को एक्सपेंड करना है तो देखिए अंसर स्क्रॉल कर देते हैं आप यहां से देखके इसको लिख सकते हो यह आगे इसके अब्जेक्टिक कॉश्न में क्या बुचा उसके बाद हमने बता दिए सिग्निफिकेंस ओफ नेशनल एर क्वालिटी मॉनिटरिंग प्रोग्राम इस वीडियो में हम आपको पूरी की पूरी के पांच कोश्चन सौल्ड करके देंगे लेकिन इसके इलावा अगर आपको फिर भी इसकी पीडिएफ चाहिए हो तो हमें हो गया कम्प्लेट सेक्डेंड हमारा एक्सपेंड असलेंड फीचर हो फिर और वन श्रीक्शन एक इसका इसका भी आंसर में थे हुआ है आप यहां से देह कर लिख सकते हो कि है हमारा सेवीचर अप इन्वर्नमेंटल प्रोटेक्शन एक इनेटीन इसक्स ऐसा नहीं कि छोटे शॉट्स में कंप्लेट कर दिया गया हो देखिए इसके हमने 10 पॉइंट्स लिखे हैं और 20 मार्क के लिए 10 पॉइंफ है उससे तरह से हमारा थर्ड कोशन आगया एक्सप्लें दा फीचर ऑफ नेशनल हेल्थ पॉलिशी 2002 इसके भी फीचर्स बताने हमने इसमें भी हमने फीचर्स में राउंड 8 टू 10 पॉइंट जरूर लिखे हैं मुझे लगता है अगर आप यहां से देखेंगे तो सारे कॉशन के आंसर एकदम एकुरेट दिये गए हैं आप चाहो तो यहीं से कॉपी करके भी लिख सकते हो कोई अगर दिक्कत निहीं होने वाली है है कि ट्रॉल पॉइंट लिखे हैं मुझे इसमें घना मारा फॉर्ट कोश्न आता है एक्सपेंड फीचर पैरिस एक्रिमेंट और क्लाइमेट चेंज के ऊपर पर पैरिस एक्रिमेंट को हमने एक्सपेंड करना है यह भी कोश्न में से 20 नमबर मिल जाए अगर आप यहां से लिखेंगे तो आपको 75 80 80 प्लस ही नमबर मिलेंगे तो लास्टाइम की जो हमारी असाइन्मेंट्स थी 11 12 13 उसमें जिन भी बच्चों ने लिखा है उनको भी 80 90 के अरॉंड मार्क्स मिले हैं इसमें भी हमने 10 11 13 13 पॉइंट्स लिखें है 14 15 तो लोग एंसर को एक लोग एंसर की तरह लिखा है जिसमें आपको 20 मार्क्स का अगर क्वेश्चन है तो आपको थोड़ा बड़ा करके लिखना है इसको देन हमारा लास्ट क्वेश्चन है शॉर्ट नोट लिखने हैं हमने दो सब्सक्राइब को फॉरस्ट कांवरेशन एक्ट उन्फ सिस्ट के पता दिया की फीचर किया है इसके हैं अगर आप चाहो तो यहां से कॉपी करके लिख सकते हो या तो हमसे पीडिएफ लेकर भी लिख सकते हो पीडिएफ कि लिख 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 वो एक चोटी सी कॉश्ट पे आगे हमारा B, UNFCCC अगर आप चाहो तो यहीं से कॉपी करके भी पुरी वीडियो को प्ले करके पास करके लिख सकते हो तो अगर आप MSC Environmental Science के स्टूडेंट आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि प्रैक्टिकल से रिलेटिड कोई भी जो आगे हम चैनल में देने वाले हैं वो आपको पता चल जाए इसी तरह से हमारे 5 के 5 क्वेश्चन हमने इसमें कम्प्लीट कर दी है तो अगर आपका भी अड्मिशन जैनुरी 23 में या उससे पहले कहले लिगिन आप अभी करेंट मतलब मार्च 23 में मार्च अपरल में असाइन्मेंट सब्मिट करेंगे मार्च अपरल के बाद तो आपको यह ही असाइन्मेंट सब्मिट करनी है में वी 17 की जो लेटेस्ट आ गई है चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कोई भी क्यों रही हो तो कमेंट सेक्शन में बताए थैंक यू